द रूट्स, क्या कंडीशन दे रहा है बच्चों कि both the roots of equation क्या है, x square minus m plus one x plus m plus four equal zero are real, are real. And B के बारे में बोल रहा है, एंड बी के बारे में बोल रहा है कि वो है एक सेट माइनस थ्री को लेकर और फाइव को छोड़कर। Which of the following is not true, which of the following is not true, कौन सही नहीं है उसको बताना है। Which of the following is not true, कौन सही नहीं है ये बताना है। ऑप्शन ए तुम्हारा दिया हुआ है, ऑप्शन ए दिया हुआ है A minus B, A minus B दिया हुआ है माइनस इंफिनिटी से minus three open interval union five को लेकर इनफाइनाइट तक। ऑप्शन बी तुम्हारा दिया हुआ है A intersection B, this is equal to only minus three singleton set. C दिया हुआ है B minus A, B minus A open interval minus three close interval five. और डी दिया हुआ है तुम्हारा A union B equal to set of real number. चलो इस क्वेश्चन को सोल्व करो। यहाँ पे क्या हुआ, क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया हुआ है, है ना, कंडीशन दिया हुआ है कि वो क्या है, रियल है। कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट रियल कब होता है, जब उसका discriminant greater than equal to zero होता है। और एक सेट बी दिया हुआ है, तो आपको पहले इससे एम का मान निकालना है और यहाँ वो आपका सेट ए हो जाएगा और यहाँ सेट बी, तो A minus B difference of set से आपको बताना है कि ए माइनस बी जो आ रहा है या फिर जो बी माइनस ए आ रहा है या ए इंटरसेक्शन बी जो आ रहा है या ए यूनियन बी आ रहा है, इसमें से कौन गलत है, कौन कौन सही है वो नहीं बताना है, कौन गलत है वो बताना है। तो सही चूज कर लो, गलत अपने आप मालूम हो जाएगा। चलो सोचो इसको।
चलिए ट्राई कीजिए आप लोग। चलो देखो भाई, यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया कि अगर किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट्स रियल होते हैं तो उसका डिस्क्रिमिनेंट मतलब b square minus four a c greater than और इक्वल टू जीरो होता है। तो b square minus four a c greater than equal to zero करने के बाद हम लोगों ने यहाँ पे m का मान मालूम किया, m आ गया ग्रेटर देन इक्वल टू फाइव और less than equal to minus three. तो ये जो हमारा मिला वो कौन मिला, सेट बी मिल गया। क्या मिल गया, सेट बी।
सॉरी सेट ए क्या मिला हम लोग को? सेट ए मिल गया। क्वेश्चन में दिया हुआ है उसे सेट ए और सेट बी तुम्हारा दिया हुआ है close open interval minus three से फाइव। चलो तो शुरू करते हैं। ए माइनस बी निकालते हैं, बी माइनस ए निकालते हैं, ए यूनियन बी निकालते हैं और बी यूनियन ए निकालते हैं। अक्सर लोगों को ये चीज निकालने नहीं आता है, है ना। जब दो सेट दिया रहे, है ना, और दो सेट में अगर इंटरवल के फॉर्म में खास करके हो, close interval, open close interval, close open interval और ओपन इंटरवल के फॉर्म में दिया रहे अगर सेट, है ना, तो उस स्थिति में हम लोग A minus B, B minus A, A union B, A intersection B कैसे मालूम करते हैं, वो चीज मैं आपको अभी बताता हूं, गौर से देखिएगा इसको, है ना। सबसे पहले आप क्या करना, यहां पे एक नंबर लाइन बनाना, बना लिया। अब जो तुम्हारा x का वैल्यू आया है, सॉरी m का जो वैल्यू आया है माइनस थ्री और फाइव आया है, whole and sole minus three और क्या आया है, फाइव आया है। हमारा सेट ए क्या कर रहा है कि वैल्यू जो होगा वो थ्री को लेकर माइनस इनफाइनाइट होगा और फाइव को लेकर प्लस इंफिनिटी होगा। ए जो है वो सेट ए वाला एरिया है। लेकिन सेट बी के बारे में क्या इंफॉर्मेशन है, सेट बी जो है वो माइनस थ्री को लेकर फाइव को छोड़कर है, माइनस थ्री को लेकर और फाइव को छोड़कर है। चलो अब क्या करते हैं ना कि ऑप्शन को बाद में देख लेंगे, पीछे जो ऑप्शन दिया हुआ उसको बाद में देखेंगे। हम लोग पहले ए माइनस बी खुद से निकालते हैं। ए माइनस बी देखो, जब ए माइनस बी, ये तुम्हारा बी वाला एरिया हो गया, तो जब ए माइनस बी निकालोगे तो सेट में ए माइनस बी का कॉन्सेप्ट क्या होता है? ए माइनस बी का मतलब होता है एलिमेंट्स का कलेक्शन जो सेट ए में है लेकिन बी में नहीं है, यानी जो ओनली ए में है। तो ओनली ए वाले को लिख दो। तो ओनली ए में कौन है? ए जो पार्ट है माइनस थ्री तो दोनों में आ गया, यानी कि माइनस इंफिनिटी से माइनस थ्री को छोड़कर लिखें तो वो सिर्फ ए में है। और इधर देखें तो फाइव ऑलरेडी ए में नहीं है क्योंकि फाइव को छोड़ करके है। क्लियर है? तो ऑलरेडी वो <clears throat> मतलब ए जो है वो फाइव, फाइव जो है वो ए में है लेकिन फाइव बी में नहीं है। तो जब फाइव बी में ऑलरेडी है ही नहीं तो वो ऑलरेडी ए में रहेगा, क्योंकि बी वाले को एलिमेंट को हटाना है तो बी फाइव तो ऑलरेडी बी में नहीं है। तो क्या मिल गया हम लोग को, फाइव को लेकर इनफाइनाइट तक। केवल कौन हट गया, माइनस थ्री हट गया। ए, ए माइनस बी मिल गया। देखते हैं ए माइनस बी ऑप्शन क्या था, ए माइनस बी ऑप्शन क्या था वो देख लेते हैं।
A minus B option minus infinity से माइनस थ्री यूनियन फाइव से, ए सही है, ऑप्शन ए सही है। अब ऑप्शन बी में आ जाइए। अब निकालते हैं बी माइनस ए। क्या निकालते हैं? बी माइनस ए। तो बी माइनस ए का मतलब क्या हुआ बच्चों? सिर्फ बी का एलिमेंट, मतलब ए वाले को हटा देना है। तो सिर्फ बी में कौन आएगा? तो माइनस थ्री तो चूंकि ए में भी है बी में भी है, लेकिन बी माइनस ए का मतलब है जो सिर्फ बी में है, तो इसलिए माइनस थ्री को हटा देंगे। माइनस थ्री से कहां तक? फाइव तक, है ना। दोनों को open interval, A B minus A हो जाएगा, है ना। बी माइनस ए, देखते हैं ऑप्शन में B minus A, B minus A, minus three को लेकर और माइनस थ्री को छोड़कर और फाइव को लेकर है, एक गलत हो गया, एक गलत हो गया, यानी ऑप्शन सी सही नहीं है, एक करेक्ट आंसर होगा आपका। लेकिन देखते हैं कि ए इंटरसेक्शन बी क्या आता है और ए यूनियन बी क्या आता है, वो भी देख लेते हैं। तो देखो भाई, ए इंटरसेक्शन बी, तो ए इंटरसेक्शन बी का मतलब जो ए एंड बी दोनों में कॉमन है। बताओ क्या फाइव दोनों में कॉमन है? नहीं है। माइनस थ्री दोनों में कॉमन है तो है, बाकी कोई कॉमन है? नहीं है, केवल माइनस थ्री कॉमन है, यानी सिंगलटन सेट माइनस थ्री। देखते हैं ऑप्शन में क्या था। तो ए तो ट्रू हो गया, ए क्या हो गया? ट्रू हो गया। ए भी क्या हो गया? ट्रू हो गया। यहां करा है नॉट ट्रू निकालना है, तो वो केवल सी मिल रहा है जो कि फॉल्स हो रहा था। अब देखते हैं ए यूनियन बी, तो ए यूनियन बी का मतलब क्या होता है? आइदर ए और बी और बोथ। तो आइदर ए और बी और दोनों, यानी ए ऑल रियल नंबर आ जाएगा, क्योंकि अगर फाइव बी में नहीं है ए में है तो वो ए यूनियन बी में तो आएगा। वैसे ही माइनस थ्री दोनों में है तो वो भी आएगा, और केवल जो ए में है वो भी आएगा, मतलब ऑल रियल नंबर। ठीक है, इस तरह से आप देख रहे हैं तो ऑप्शन बी जो हमारा आया है वो इस तरह का लिखा हुआ नहीं है, वो यहां क्लोज दे दिया है, इसीलिए वो गलत हो गया। तो ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन के अनुसार, ये आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, इसका ऑप्शन क्या होगा? सी होगा, बी माइनस ए।